Hello everyone, class twelfth supplementary का six chapter on the face of it, जिसको सुसन हिल ने लिखा है। यह एक नाटक है तीन दृश्यों का। नाटक की कहानी एक चौदह वर्षीय किशोर लड़के डैरी जिसका चेहरा जल गया है तथा मिस्टर लैम्ब जो लंगड़े हैं, जिनकी एक पैर लोहे की है। डैरी मिस्टर लैम्ब के बगीचे में इसलिए प्रवेश करता है ताकि वह अपने आप को उन लोगों से छिपा सके जो उसके कुरूप चेहरे की वजह से उससे घृणा करते हैं। मिस्टर लैम्ब अपने बगीचे में उसका स्वागत करता है और अतीत को छोड़कर साधारण जीवन जीने, आशावादी दृष्टिकोण बनाए रखने तथा कड़वाहट से बचने की सलाह देता है। यह कहानी विकलांग लोगों को होने वाले शारीरिक दर्द के बारे में नहीं, बल्कि यह उन विकलांग लोगों के आसपास रहने वाले लोगों के व्यवहार के कारण होने वाले दर्द का वर्णन करती है। आइए सुने कहानी। कहानी एक चौदह वर्षीय किशोर लड़के डैरी से शुरू होती है। एक दुर्घटना के कारण उसके चेहरे पर एसिड बह गया था और एक तरफ जल गया था, इसलिए वह लोगों का सामना करने से डरता था। वह छिपने के लिए मिस्टर लैम्ब नामक बूढ़े व्यक्ति के बगीचे में प्रवेश करता है। मिस्टर लैम्ब उसे अनुमति के बिना बगीचे में पहुँचने पर दोषी मानता है, किंतु अपने बगीचे में उसका स्वागत करता है और उसे बताता है कि उसकी उपस्थिति के कारण उसे बगीचे को छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। लोग उसके चेहरे को पसंद नहीं करते ऐसा डायरी को लगता है, तो मिस्टर लैम्ब उसे वहाँ रहने के लिए कहते हैं और फिर वे दोनों आपस में वार्तालाप करना शुरू कर देते हैं कि किस तरह से कोई भी डैरी को पसंद नहीं करता और वह कैसे लोगों से नफरत करता है। तो मिस्टर लैम्ब उसे सांत्वना देने का प्रयास करते हैं। मिस्टर लैम्ब उसे बताते हैं कि उसकी एक टांग एक धमाके में चली गई, जिसकी वजह से कुछ बच्चे उसे लैमी लैम्ब, लंगड़ा लैम्ब कहकर उसका मजाक उड़ाते हैं। फिर भी वह अपने जीवन का पूरा आनंद लेता है। मिस्टर लैम्ब उसे सकारात्मक चीज़ों के बारे में सोचने के लिए कहते हैं। लंबे समय से वे दोनों दोस्त बन गए हैं, इसलिए मिस्टर लैम्ब डायरी को अपने बगीचे के केकड़े सेब को लूटने में उसकी सहायता करने के लिए कहता है।
डायरी उसे बताता है कि वह अपने घर से बहुत दूर, तीन मील दूर आ गया है और उसने अपनी माँ को इस बारे में कुछ भी नहीं बताया है। तो मिस्टर लैम्ब उसे अपनी माँ से अनुमति लेने के लिए कहते हैं, पर डायरी को यह मुश्किल लगता है। इससे उन दोनों के बीच एक छोटी सी बहस हो जाती है। एट लास्ट डायरी सहमत हो जाता है और अपनी माँ से अनुमति लेकर आने की बात कहता है। वह घर पहुँचता है। उसकी माँ उसे वापस जाने से मना करती है, किंतु वह वापस जाना चाहता है। लोहे की पैर वाले बूढ़े आदमी से किए गए अपने वायदे को पूरा करना चाहता है। वह उसकी बातें सुनना चाहता है। गाती हुई मधुमक्खियों से लैम्ब की वार्ता को सुनना चाहता है। वह कहता है कि मैं वापस जा रहा हूँ। जंगली सेबों को तोड़ने में उसकी सहायता करने, चीज़ों को देखने और सुनने और चला जाता है। मिस्टर लैम्ब केकड़े सेबों को गिराने के लिए एक सीढ़ी पर चढ़ता है, क्योंकि उसे विश्वास था कि डायरी वापस नहीं आएगा। उसकी विकलांगता के कारण सीढ़ी पर चढ़ना उसके लिए मुश्किल था। फिर भी वह सीढ़ी पर चढ़ता है, सीढ़ी से फिसल जाता है, गिर जाता है और मर जाता है। डायरी उसकी मदद करने के लिए बगीचे में लौटता है। बगीचे में आने पर वह उसे ज़मीन पर गिरा पाता है। वह उसे उठाने का प्रयास करता है। जब लैम्ब कोई प्रतिक्रिया नहीं करता, वह रोता हुआ चिल्लाता है, मिस्टर लैम्ब, सब ठीक है, तुम गिर गए, मैं यहाँ हूँ। मिस्टर लैम्ब, सब ठीक है, मैं वापस आ गया हूँ। लंगड़े लैम्ब, मैं वापस आ गया हूँ। वह रोना शुरू कर देता है। कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें अपनी स्थिति पर कभी भी शर्म नहीं करनी चाहिए। हमें सकारात्मक और आशावादी होना चाहिए। Thanks for watching me.